प्रिवेन्यू फ्रेंट पे 123.9 करोर का रिवेन्यू कंप्रीन ने पोस्ट किया है, मुनाफ़े की फिगर 2.1 करोर से घटकर 90 लाग के आसपास कंप्रीन ने दर्ज किया, फिलहाल 2970 के लेवल पे स्टॉक प्राइज है, संदीब गुपता साथ मेरे साथ मौजूद है, जॉइ जी बिजनस को देने के लिए, सबसे पहले की हाइलाइट नतीजों के? गूद मॉर्निंग रजजर जी जी, सर की हाइलाइट क्या रहे हैं बीती तिमाही में नतीजों के? बनाफे फ्रेंट में देख रहे हैं, बॉटम लाइन पे, सिक्वेंशल पे, क्वाटर फोर की में बात कर रहा हूं, थोड़ा डेंट पढ़ा है, थोड़ा सा एक्पेंसे जागा रहते हैं एंड रिवन्यू कम रहता है अब जो प्रोजेक्स शुरू किये हैं, आने वाले समय के लिए वो एक्जिक्यूट होते हुए नजर आएंगे कि अगले कुछ तिमाही हों है याज, फर्स बाइपकार क्वाटर, वी विल बी फिनिशिंग वाल इस 3-4 प्रोजेक्स, विचेवर वी अस्राटिट इन प्रोजेशन है और लगबख 500 लोड के बीडिंग की हुई है, जिसकी इस जून और जुलाई में ओपनिंग होनी की उमीज है, अब आपके जो दो सेग्मेंट्स, टेक्स्टाइल और कंस्ट्रक्शन, प्री इंजिनिरिंग बिलिंग्स जो आप बनाते हैं, उन दोनों का पर प्रोजेशन आ रहे हैं, रेलबेज में, में, डिफेंस में, टेक्स्टाइल हमारी मोर और लेस सेम लाइन पर है और एक स्टॉंग प्रॉस्टिबिल्टी में इन कर रही है, एक बार ओर इंफ्लो के बारे में फिर से पूछूँँगा, सर किस सेग्मेंट पे, सरकारी तो किस सेग्मेंट पे सबसे ज़्यादा ओर इंफ्लो आप एकस्पेक्ट कर रहे हैं, गोइंग फॉवर्ड आने वाले समय में, सर। बहुत शुक्रिया आपका मेरे से जुड़ने के लिए और नतीज़ों बात करने के लिए, तो रेचाइंड डास्टिज की मैनेजमेंट क कुनाल जी आपको फिलहाल चार्ट स्ट्रक्चर कैसे लग रहा है कि कि मैं कह रहा हूँ कि बीती तुम्हाइक के नतीज़े चाह सब्डूड रहे लेकिन गॉइंग फॉवर्ड ओर इंफ्लो और एक्जिकूशन हो सकता है रेचा कि भरती हुए नजराए, वाट्स दा हम आज़ा खीवर्डर क की टुम्हाइक डेच कि मैं अभाव शनुकी अजरे स्टॉम्हाएक विपकर ज्डरी एुग ज्रायीरली खॉपरे घ्रायीश र nellिकर खाह मतें शब्रीच करें तक में पर रहे वाव भरुम्हाँ खाइक जा नसरा है तो मरे अनमाणारतों को बड़